अस्सलामुअलैकुम, Mahi art passion में आप सबका welcome करती हूँ। आज हम बनाने वाले हैं ये क्रिस्पी और बिल्कुल करारे समोसे और बहुत ही इजी स्टेप्स में।
हम्म।
और जो भी दिक्कतें आपको समोसे बनाने में आती हैं वो सारी दिक्कतें इस वीडियो में आपकी क्लियर हो जाएंगी। तो सबसे पहले हम डो लगा लेते हैं। तो डो लगाने के लिए मैंने एक कप मैदा लिया है, आधा चम्मच नमक और आधा चम्मच हम क्रश करके ऐसे ajwain डालेंगे। इससे क्या होता है कि समोसे का टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। और हम इसमें दो बड़े चम्मच ऑयल डालेंगे। ऑयल में आप कुकिंग ऑयल डाल सकते हैं, रिफाइंड ऑयल डाल सकते हैं, घी डाल सकते हैं, आपको जो पसंद है वो डाल सकते हैं। और इसे बहुत अच्छी तरह से मोइन करेंगे। और अगर सर्दियों का दिन है तो आप थोड़े सुसुम पानी का यूज़ करें, ल्यूक वार्म वाटर। और गर्मियों में नॉर्मल वाटर से आप इसे इसका डो लगा सकते हैं। और इसे बहुत अच्छी तरह से मोइन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। इसी से समोसे की परत जो है क्रिस्पी और करारी होती है। तो मोइन बहुत अच्छी तरह से करना है और हमें सख्त आटा लगाना है बिल्कुल। यहाँ मैंने आधा कप पानी लिया है और पानी मैं एक साथ नहीं डालूंगी, थोड़ा-थोड़ा करके डालूंगी और इसका टाइट आटा लगा लूँगी। समोसे के लिए आटा सख्त लगाना होता है, तभी हमारे समोसे परफेक्ट हलवाई जैसे खस्ता बनकर तैयार होंगे। अगर हम मुलायम आटा लगाएंगे तो समोसे तलते समय उसमें बबल्स आ जाएंगे जो कि क्रिस्पी नहीं बनेंगे और बहुत ज़्यादा भी सख्त कर देंगे तो बेलने में दिक्कत आएगी। तो आटा लगाते वक्त हमें इस चीज़ का ध्यान रखना है कि हमें बहुत ज़्यादा सख्त भी नहीं करना है और मुलायम भी नहीं रखना है। इस तरह से हमें परफेक्ट आटा चाहिए। इसके बाद हम इसे गीले कपड़े से ढक करके सेट होने के लिए रख देते हैं। सेट करना इसलिए ज़रूरी होता है आटे को कि वो आटे के जो पार्टिकल होते हैं वो पानी पी करके और फूल जाएं और वो अपनी असल शेप में आ जाए, तब जा कर के हमारी पूरी जो बहुत बढ़िया बनेगी। और अगर हम तुरंत इसे बेलने लगेंगे तो ये अच्छी नहीं बेलेगी और फटी फटी सी बेलेगी। और इसके लिए हम मसाले देख लेते हैं। अब खड़े मसालों में हम लेंगे आधा चम्मच ज़ीरा, एक चम्मच सौंफ और एक चम्मच ही धनिया लेंगे। और इन सारे मसालों को हम दरदरा कूट लेंगे। और पाउडर मसालों में मैंने लिया है आधा चम्मच भुना हुआ ज़ीरा, आधा चम्मच ही हम लेंगे गरम मसाला पाउडर और एक चम्मच हम ले रहे हैं amchur powder और वन फोर्थ टी स्पून हम इसमें लेंगे धनिया, ये सॉरी हल्दी, और एक चम्मच हम इसमें डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च और आधा चम्मच हम इसमें डालेंगे धनिया। मसाले आप अपने हिसाब से कम भी कर सकते हैं, लेकिन हलवाई जो है वो ज़्यादा स्पाइसी बनाते हैं तो हम यहाँ हलवाई स्टाइल में बना रहे हैं। तो इसके अलावा मैंने लिया है हरी मिर्च और लहसुन को बारीक काट लिया है और ये किशमिश काजू, ये ऑप्शनल है। इसके अलावा आप मटर भी डाल सकते हैं। और ये पाँच छः आलू सॉरी, चार पाँच आलू मैंने लिया है, इसे हम हाथ से तोड़ लेंगे। आलूओं को हाथ से ही तोड़ना होता है, तभी अच्छे होते हैं। अब यहाँ मैंने ज़ीरा का फ़ोरन दे करके एक चम्मच ऑयल में लहसुन और हरी मिर्च को पहले डाल दिया है। इसके बाद हम इसमें आलू डाल देंगे। समोसे के लिए आलू हाथ से तोड़कर ही डाला जाता है, इसे बारीक मैश नहीं करना होता है, वरना इसकी stuffing खाने में अच्छी नहीं लगेगी। और आलू मैशी हो जाएँगे तो वो stuffing भरने में समोसे में तो भी दिक्कत आएगी। इसके बाद हम ये सारे सूखे मसाले डाल देते हैं। इन सबको अच्छी तरह से भून लेंगे। stuffing को अच्छी तरह से भूनना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, जब तक इससे मॉइस्चराइज़र पूरी तरह से उड़ ना जाए, वरना समोसे तो बन के अच्छे क्रिस्पी तैयार होते हैं और जब हम उसे थोड़ी देर रखते हैं तो वो मुलायम हो जाते हैं। इसका रीज़न ये होता है कि आपके stuffing में जो है मॉइस्चराइज़र बाकी लग गया है, जिसकी वजह से समोसे को जब हम रखते हैं दो तीन घंटे के लिए तो वो धीरे धीरे मॉइस्चराइज़र को ऑब्ज़र्व करते हैं और, और वो मुलायम हो जाते हैं। तो इसलिए इससे बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हमारी stuffing जो है पूरी तरह से सॉफ्ट हो। अब आटा जो है वो सेट हो गया, इसे हम थोड़ा सा दोबारा से पंच मार के इसे गूँथ लिया है। अब इसे हम एक लोई बराबर बराबर लोइयों में इस तरह से बराबर करते हुए और अलग-अलग पेड़े बना लेंगे इसके चार पांच जितने भी बने, और इस तरह से गोल करते हुए हम इसे रखेंगे। ये पांच पेड़े हमारे बन के तैयार हुए हैं एक कप आटा में, और इसे हम दोनों हथेलियों की मदद से गोल करते हुए एक लोई की तरह तैयार कर लेंगे और इसे बेलना शुरू करते हैं। बेलने से पहले हम दोनों साइडों पर थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे, इससे बेलने में थोड़ी आसानी होगी। समोसे की शीट हम ओवल शेप में बेलेंगे। बेलते समय हमारी शीट ना तो सिकुड़ रही है और ना हमें बहुत ज़्यादा ताकत लगाने की ज़रूरत पड़ रही है। हम इसे आसानी से बेल पा रहे हैं। शीट को एक बराबर बेलेंगे, बीच में मोटा और किनारों से पतला नहीं रखेंगे। समोसे की शीट को बहुत ज़्यादा मोटी और ना बहुत ज़्यादा पतली रखेंगे, बल्कि रोटी की तरह रखेंगे। इसे हम दो बराबर भागों में बीच से काट लेंगे। इस तरह से हमने सारी शीट बेल करके तैयार कर ली है। अब हम एक प्याली में पानी लेंगे और एक शीट को हथेली पर इस तरह से रखते हैं और जो साइड हमारे कलाई की तरफ है वहाँ से हम आधे हिस्से में, शीट के आधे हिस्से में हम पानी लगाएंगे और जो उंगलियों की साइड है उधर से हम पकड़ते हुए कोने को और बीच में जहाँ तक हमने पानी लगाया है वहाँ एक अंगूठा रख लेते हैं और इस तरह से उलटते हुए हम इसे पानी वाली साइड पे चिपका देंगे।
इसे हम बहुत अच्छी तरह से दबाते हुए चिपकाएंगे। अगर ये बढ़िया से नहीं चिपकेंगे तो ये तलने के वक्त इनके खुलने के चांसेस रहते हैं, इसलिए हमें यहाँ पे बहुत ध्यान रखना है कि हम पानी से अच्छी तरह से इसे चिपका लें। और ये हमारी कोन तैयार हो गई। अब हम इसमें stuffing डालते हैं। stuffing डालने के वक्त हमें इस चीज़ का ध्यान रखना है कि हमें पूरा भर के स्टफ़ नहीं करना है इसे। हम कोन के आधे हिस्से को भरेंगे और आधा हिस्सा हम खाली रखेंगे ताकि हमें ये ऊपर का जो पोर्शन होता है इसे भी चिपकाना होता है। तो अब हम साइडों में, ऊपर की साइडों में भी किनारों पे हम पानी लगा देंगे और पीछे की साइड में हम एक प्लेट देंगे, इससे इसकी शेप अच्छी आएगी। और पीछे की प्लेट को और आगे के जो जोड़ हैं इसको हम मिक्स कर देंगे, मिला देंगे। ये ये यहाँ से पकड़ के और पीछे की प्लेट जो तैयार की है हमने इसको हम पहले चिपका देंगे। उसके बाद हम दोनों साइडों से इस तरह से अच्छी तरह से चिपका देंगे। और इस तरह से हमारे समोसे बनके बिल्कुल तैयार हैं हलवाई की स्टाइल में। और जो पीछे का कोन है ना, इसे भी हम थोड़ा सा दबा देंगे ताकि खुलने के चांसेस बिल्कुल भी ना रहें। और ये हमारे समोसे बनके बिल्कुल तैयार हैं, बिल्कुल अच्छी शेप में। और इसी तरह से एक एक करके हमने सारे समोसे बना के तैयार कर लिए हैं। अब हम इसे फ्राई करना शुरू करेंगे। और फ्राई करने के लिए हमें इस चीज़ का ध्यान देना होता है कि तेल बहुत ज़्यादा गर्म ना हो, बिल्कुल धीमी आंच हो। और धीमी आंच पे ही हम स्टार्टिंग में जो है समोसे डालेंगे। और छः से सात मिनट धीमी आंच पे तलने के बाद हम इसे गैस की फ्लेम को मीडियम हाई कर देंगे। अगर हम शुरू में ही तेज़ आंच कर देंगे तो ये ऊपर से जल जाएंगे और अंदर से कच्चे रह जाएंगे। समोसे में बबल्स क्यों आ जाते हैं? समोसे के आटे में नमी होती है और जब इसे तलते हैं तो ये भाप बनकर बाहर निकलने की कोशिश करते हैं और छोटे-छोटे बबल्स बन जाते हैं। इसलिए हमें इस चीज़ का ध्यान रखना होता है कि जब हम आटा लगाएं तो सख्त लगाएं। अगर आप तीन चीज़ों का ध्यान रखेंगे समोसा बनाने के वक्त तो आपके समोसे बिल्कुल परफेक्ट खस्ता हलवाई जैसे होंगे। पहला कि आटा थोड़ा सख्त लगाना होता है और समोसे में stuffing भर के थोड़ी देर के लिए अगर आप छोड़ देंगे तो वो खुले में रहेंगे तो उससे ऊपरी परत थोड़ी खुश्क हो जाएगी और उससे भी नमी कम हो जाएगी। और समोसा तलने के वक्त इस चीज़ का ख्याल रखें कि आ, तेल बहुत ज़्यादा गर्म ना हो और छः से सात मिनट उसे धीमी आंच पे तलेंगे तो भाप बहुत कम बनेंगे और ऊपरी परत सख्त हो जाएगी और इस तरह से बबल्स नहीं बनेंगे और आपके समोसे बिल्कुल परफेक्ट khasta halwayi जैसे बनेंगे। और आप देखिए कि ये कितने अच्छे बन के तैयार हो रहे हैं।
और हम इसे पहचानेंगे कैसे कि ये पूरी तरह से तैयार हो चुके हैं। तो एक समोसा हम ऐसे उठाते हैं और ये जो साइड है ना आपकी, अगर इसका कलर फीका रह गया, ये जो किनारे जॉइंट्स हैं, तो आप समझिए कि अभी हमारे समोसों को और तलने की ज़रूरत है। और जब ये बिल्कुल ब्राउन और इस तरह से गोल्डन ब्राउन हो जाते हैं तो आपके समोसे बिल्कुल परफेक्ट तैयार हैं। और जब ये निकलेंगे तो आपको खाने में मुलायम नहीं लगेंगे और ये क्रिस्पी होंगे। और समोसों को निकाल के हम एक जाली में रखेंगे ताकि जो एक्स्ट्रा तेल है वो गर जाए। और समोसे हमारे बिल्कुल तैयार हैं, बिल्कुल अच्छे। इस तरह से आप बनाएं और आई होप कि मेरी इस वीडियो में आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे और आइंदा जब आप समोसे बनाएंगे तो बिल्कुल परफेक्ट बनेंगे। और इसके अलावा भी अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और हाँ, दूसरा बैच डालने से पहले हम तेल को थोड़ा ठंडा कर लेंगे, फिर हम दूसरा बैच डालेंगे और सारा प्रोसेस फिर यही रहेगा। तो फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें और मिलते हैं नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।
हम्म।